कानहा कहते हैं, मैं ना तो तुम्हारी महेंगी भेट से प्रसन होता हूँ, और ना ही दिखावटी दान दीक्षा से, अगर मेरे मन को जीतना है, तो मुझे प्रेम से पुकारो, मैं हाजिर हो जाऊंगा अवास्तविक चीजों को लेकर मन में कभी दर पैदा मत होने दो, वो वास्तविक नहीं है, वह ना तो कभी था और ना कभी होगा, इसके विप्रीत जो वास्तविक है, वह हमेशा से था और उसे ना तो बदला जा सकता है, ना कभी नश्ट किया जा सकता है जो मनुश्य किसी अच्छे काम में लगा हुआ होता है आने वाले समय में उसका अंथ कभी बुरा नहीं होता है मनुश्य अपनी तीन प्रमुख कृटियो द्वारा नरक के द्वार पर पहुँचता है वे तीनों कृटिया, काम, क्रोध और लोब है मनुष्य का समस्थ निर्मान उसके विश्वास के फलस्वरूप होता है जैसा वो सोचता है उसी के अनुरूप वो बनता है परिवर्तन इस संसार का नियम है एक क्षण में तुम असीम संपती के मालिक बन सकते हो दूसरी क्षण में तुम दरिद्र बन सकते हो किसी से सच्चा प्रेम होना, शुधता और दिव्यता का प्रतीक है जो कुछ भी हुआ है, उसमें तेरा कोई योगदान नहीं है इसलिए तुम्हारी सारी परेशानिया व्यर्थ है हर चीज की शुरुवात मुझसे होती है और खत्म भी मुझपर आकर ही होती है इंद्रियों से मिलने वाला सुख सच्चा नहीं होता है इंद्रियों का सुख पहले तुमको अमरित की मिथास देगा लेकिन बाद में तुम्हारा विनाश कर देगा कानहा कहते हैं, हे मानव, तुम अपने जीवन को सार्थक बना सकते हो लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी शरण में आना पड़ेगा अगर तुम्हें मेरी बातें अटपटी लगती है तो तुम्हें अपने नजरिये को बदलने की जरूरत है अभी तुम चीजों को उस तरह से नहीं देखते हो जिस तरह मैं देखता हूँ अगर एक बार तुमने मुझ पर विश्वास कर लिया तो तुम्हें जीवन में कभी निराश होना नहीं पड़ेगा एक बार जो मुझ पर विश्वास करता है उसको मैं कभी छोड़ता नहीं हूँ जो व्यक्ती मेरे भक्तों के साथ धोखा करता है उसके लिए मैं सबसे बड़ा शत्रू हूँ अगर किसी ने मेरे भक्त को एक बार भी धोखा दिया तो जन्मो जन्मो तक मैं उसका उधार नहीं करता हूँ मैं हर दिल को एक मंदिर की तरह देखता हूँ जो दिल जितना सुन्दर होता है वहां मैं उतना ही अधिक्त हरता हूँ भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल इतने पवित्र है कि जो कोई उनकी शरण लेता है तुरंट शुध हो जाता है कानहा आगे कहते हैं इस दुनिया में तुम प्रेम सभी से करो लेकिन पूर्ण रूप से विश्वास किसी पर मत करो अगर तुमको भरोसा करना है तो केवल कृष्ण पर करो मन बढ़ा चंचल है इसलिए अपने मन को स्थिर रखो उसको कभी व्यथित मत होने दो आपने जो कुछ भी किया वो आपके साथ एक दाग की तरह चलेगा इसलिए अपने कर्म में शुद्धी लाओ बुरे विचार मन को दुखी और परेशान कर सकते हैं लेकिन जब आप कृष्ण में विश्वास करते हैं तो कृष्ण स्वायम आपकी सब परेशानिया दूर करने आते हैं जब तुम शुरुवात करोगे तो स्वाभाविक रूप से तुमको असफलता मिल सकती है कई बार तुमको गिरना भी पढ़ सकता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं होना चाहिए कि तुम उस काम को करना छोड़ दो एक समय आएगा जब तुम परेपूर्ण हो जाओगे और तुम्हारे सभी काम सफल हो जाएंगे इस काम में मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा मैं तुम्हारे हर छोटे बड़े कर्म में साथ दूंगा तुम्हारा जो दिल करे उसको करो लेकिन नमटा और सरलता के साथ अहनकार के साथ नहीं इस धर्ती पर आने के बाद आपका मुख्य उद्देश्य यहां से मुक्त होना है केवल वही मनुष्य मुक्त हो सकता है जो अपने कर्मों में द्रिर संकल्प के साथ स्थिर है और सुख दुख को समान रूप से सहन करता है अपने सभी कर्मों को कृष्ण पर केंद्रित होकर करो आसक्ती को त्याग दो सफलता और असफलता को एक समान दृष्टी के साथ देखो जो मनुष्य अपनी आत्मा की बात सुन सकता है वो मुझसे बात कर सकता है और देख भी सकता है वो मनुष्य जिसने घृणा को त्याग दिया जो सभी प्रानियों के साथ समान व्यवहार करता है जो सुक, दुख और दर्द पीरा से अप्रभावित है जिसके अंदर करुणा भरी हुई है और मन शान्त है उसने सही मायने में मुझे प्राप्त कर लिया है यही वो मनुष्य जिसको मैं सबसे अधिक पसंद करता हूँ। इस विशाल संसार में तुमको केवल कर्म करने की छुट है। इसके अतिरिक्त, फल की इच्छा और स्वार्थ सब निरर्थक है। ये सोच कर कभी किसी काम की शुरुआत मत करो कि इसका तुमको कोई पल मिलेगा बिना किसी लालसा के कर्म करो। जो आदमी मुझे हर चीज में देखता है और मेरे होने के एहसास को अनुभव करता है, वह मेरा सच्चा भक्त है। ऐसे भक्तों से मुझे प्रेम है। इंद्रियों का काम ही है भटकना, जब कोई मनुष्य अपना मन इंद्रियों के पीछे छोड़ देता है, तो समझ लीजिए कि उसने छेद वाली नाव में सवारी शुरू कर दी है, जिसका दूबना तै है। ऐसा कोई नहीं है जिसका सदियों से अस्तित्व है और ना ही ऐसा कोई है जिसका सदियों बाद अस्तित्व रहेगा, यहां कुछ स्थाय नहीं है। मैं सभी के घरों में निवास करता हूँ, मेरी उर्जा सभी जगा समान रूप से वित्रित है, जो मुझे पहचान लेता है, उसको मैं भक्ती रस्प्रदान करता रहता हूँ स्वार्थ से जुड़े कर्म आपको दुनिया में कैद करते हैं, व्यक्तिगत लाब के बारे में नहीं सोचे और में स्वार्थ भाव से काम करें कान्हा कहते हैं, मैं हर समय से यहाँ पर था, ऐसा कोई समय नहीं है, जब मैं यहाँ नहीं था, मैं समस्त भूत में भी विद्यमान था, और समस्त भविष्य में भी मैं विद्यमान रहूंगा। दुनिया का सबसे बड़ा पापी अगर समर्पन के साथ मेरी सच्ची उपासना करे तो मैं उसको भी शुधा कर देता हूँ वे लोग जो केवल कर्म के पल की इच्छा से प्रेरित होते हैं वे अक्सर दुखी रहते हैं जब किसी की चेतना एक हो जाती है तो उसकी सारी व्यर्थ चिन्ताएं पीछे छूट जाती है फिर उसको किसी वजह की चिन्ता नहीं होती है चाहे चीजे अच्छी हो या बुरी वो सदा एक सा रहता है जो लोग अपनी आत्मा से भलीभाती परिचित है वे इंद्रियों पर पूरी तरह से नियंत्रन रखते है अपने भूत की घटनाव पर चिन्तित होना व्यर्थ है तुम ना तो अपने भूत को बदल सकते हो ना अपने भविश्य की कल्पना कर सकते हो तुम केवल चिन्तित हो सकते हो, जो पूरी तरह से अर्थ हीन है, जो तुमने सुना है, उस पर विश्वास मत करो, कुछ लोग अपने विवेक से, मुझे अपना बनाते है, कुछ लोग ज्यान से, कुछ लोग कर्म से, कुछ योग से, तुम मुझे किस रूप में प्राप्त करना चाहते हो, ये अपरिपक्व लोग सोचते हैं कि ग्यान और कर्म अलग-अलग है लेकिन बुद्धिमान व्यक्ति उन्हें एक ही मानते हैं, मनुष्य अपना कर्म ग्यान के अनुसार ही करता है। मृत्यू के समय आत्मा केवल देह को त्यागती है, अपना अस्तित्व नहीं, इसलिए मृत्यू को लेकर कोई भाय पैदा मत करो। सभी के साथ सद्भाव के साथ पेश आओ। कर्म का नियम कहता है कि प्रत्येग घटना का एक कारण और प्रभाव होता है। समान रूप से किये गए कार्य के परिनाम अलग-अलग हो सकते है। ये केवल इस बात पर मिर्भर करता है कि वह कर्म करता किस प्रकार है। जिस प्रकार आग एक लकड़ी को जला कर राख कर देती है। उसी प्रकार आत्मा ज्यान आपके अंदर चलने वाले सभी द्वैत कार्यों को भस्म कर आपको आंतरिक शांती प्रदान करता है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो कमेंट में जैश्री राधे कृष्ण लिखें। और ऐसे ही प्रेरना अदायक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैश्री राधे कृष्ण।